आज सुबह से मेरे बालों में बहुत ही ज़्यादा खुजली हो रही थी। सोचते सोचते अचानक से मेरे दिमाग की बत्ती जल गई और मैंने बहुत ही अच्छा पावरफुल सीरम बनाया जो बालों को टूटना झड़ना को रोकेगा, बालों को बेहद लंबा, घना और मज़बूत करेगा। तो आइए देखते हैं कि क्या है सीरम। सबसे पहले मैजिकल इंग्रेडिएंट्स है, ये है प्याज जो हमारे टूटते झड़ते बालों को रोकता है, बालों में खुजली, डैंड्रफ की समस्या को जड़ से ख़त्म करता है। तो प्याज को अच्छे से क्या करना है, कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करके उसका आपको रस निकाल लेना है। बिल्कुल इस तरीके से दबा दबा करके रस निकालिए, ढेर सारा रस निकलता है। फिर यहाँ पर आपको लेना है एक नींबू। नींबू को अच्छे से उसमें निचोड़ दीजिए, मतलब आधा ही नींबू डाला है मैंने, आधा नींबू निचोड़ दीजिए। फिर यहाँ पे दो चम्मच ऑलिव ऑयल और एक चम्मच कैस्टर ऑयल। ऑलिव ऑयल की जब आप कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं, दो चम्मच। सभी चीज़ों को मिला लीजिए और एकदम से मैजिकल पावरफुल आपका जो है ना हेयर सीरम तैयार हो जाता है, जो आपके बालों का टूटना झड़ना खत्म करता है, इन्फेक्शन डैंड्रफ की समस्या को ख़त्म करता है।
A few moments later.
आधा घंटा रख करके और उसके बाद वॉश कर लीजिए, धो लीजिए। दोस्तों बाल इतने सुंदर और खूबसूरत होंगे कि आप खुद ही आश्चर्य कर जाओगे। ट्राई करके देखिएगा। अगर बालों में डायरेक्ट शैम्पू लगाओगे तो आपके बाल भी बिल्कुल इसी तरीके से गंजेपन की शिकायत पे आ जाएगी। आप अगर बेहद लंबा, घना, बहुत ही मजबूत बाल जान पाना चाहते हैं दोस्तों, तो कभी भी शैम्पू को अपने डायरेक्टली स्कैल्प पे नहीं लगाएं। डीआईवाई शैम्पू बनाएं, शैम्पू को हमेशा डाइल्यूट करें किसी न किसी माध्यम से, उसके बाद बालों में लगाना शुरू करिए। बालों की तो लंबाई बढ़ेगी बढ़ेगी, बाल बेहद खूबसूरत होंगे, सिल्की सॉफ्ट सॉफ्ट और मुलायम होंगे। तो वीडियो पसंद आए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिएगा। बहुत ही ईजी और सिंपल सी रेमेडी है, आराम से इस रेमेडी को अपने घर पे करिए और शैम्पू को स्टोर करके रख सकते हैं बना करके, और शैम्पू को वीक में दो बार धो सकते हैं। तो क्या है रेमेडी? सबसे पहले आपको एक बर्तन में लेना है एक गिलास पानी। उस पानी में आपको ऐड कर देना है एक चम्मच मेथी दाना। उसके साथ साथ इसमें ऐड कर दीजिए दो चम्मच चावल, जो भी चावल आप खाते हैं वो चावल ऐड कर दीजिए। और उसके साथ साथ इसको क्या करना है, आपको 10 मिनट तक आराम से उबाल लेना है। 10 मिनट यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम पे उबाल सकते हैं। बहुत ही अच्छे से पानी का जो आ, मतलब जो सभी चीज़ों का जो गुण है इस पानी में आएगा और ये पानी एकदम से जादुई पानी, मैजिकल पानी बन जाएगा। अब इस पानी को आपको अच्छे से छान लेना है, ठंडा कर लेना है। और उसके साथ साथ यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं कैस्टर ऑयल, कोकोनट ऑयल या फिर ये विटामिन ई की कैप्सूल, विटामिन ई की कैप्सूल, इसको एक एक्सट्रैक्ट कर दीजिए। और इसको इसके बाद इसमें आप अपना कोई भी फेवरेट शैम्पू जो आप बालों में लगाती है ना, तो उसको क्या करना है, इसमें डाइल्यूट करना है। तो समझ गए कि शैम्पू को कभी भी बालों के स्कैल्प पे डायरेक्टली ना लगाएं, उसको डाइल्यूट करें। नॉर्मल आप गुनगुना पानी में भी कर सकते हैं। इस तरीके का शैम्पू रेमेडी बना करके डीआईवाई जो मेथी का पानी हो, चावल का पानी हो, किसी भी पानी में आप इसको डाइल्यूट करके बालों को वॉश कर ली करिए। इससे क्या होगा, हेयर फॉल तो कम होंगे ही होंगे, बाल बहुत ही मजबूत होंगे, बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होंगी, लंबे होंगे। ये वाला शैम्पू आप बनाइए, इसको आराम से 10 दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगा। और इस शैम्पू से आप वीक में दो बार बाल की को धो लीजिए। धोते धोते आपको कुछ ही दिनों में रिजल्ट बहुत ही अच्छे मिलेंगे। बालों का टूटना झड़ना एकदम से रुक जाएगा, बाल बेहद लंबे घने मजबूत भी होने शुरू हो जाएंगे, नए बाल उगना शुरू हो जाएगा। बहुत ही पावरफुल रेमेडी है, एक बार ट्राई करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा। Thanks for watching.
लोगों की अक्सर ख्वाहिश होती है कि उसके बाल कैरेटिन ट्रीटमेंट जैसे दिखें, silky, shiny, glass shine, smooth, लेकिन ऐसा होता नहीं है। बहुत सारे लोगों के बाल बहुत ज़्यादा फ्रीजी होते हैं, डैमेज होते हैं, बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं, जिससे बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। तो घबराइए नहीं, आज का ये एक बहुत ही बेस्ट वाला हेयर मास्क रेमेडी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इसको ट्राई करके देखिएगा, रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे मिलते हैं दोस्तों, अमेजिंग रिज़ल्ट मिलते हैं। आपको लेना है सबसे पहले एक एलोवेरा की टहनी, उसको अच्छे से धो करके साफ़ कर लीजिए और उसका पल्प निकाल लीजिए। पल्प आप किसी भी तरीके से निकाल सकते हैं और उसको पल्प को डाल देना है आपको ग्राइंडिंग जार में। ग्राइंडिंग जार में डाल करके यहाँ पे आपको डाल देना है एक आधा कप चावल जो पका होता है वो, एक आपको केला डाल देना है, आधा कप यहाँ पे आपको डाल देना है दही, थोड़ा सा इसमें ये ऑलिव ऑयल या फिर कोकोनट ऑयल, साथ में ग्लिसरीन ऐड कर दीजिए। सभी चीज़ों को बहुत ही अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। बहुत ही बेहतरीन कैरेटिन ट्रीटमेंट से भी अच्छा ये हेयर मास्क रेडी होता है। आपके डैमेज्ड बालों को, आपको स्प्लिटेड बालों को एकदम से ख़त्म करेगा, बालों को बहुत ही सिल्की स्मूथ करेगा। जो बेजान झाड़ू जैसे बाल हो गए हैं, डैमेज हो गए हैं, उसको बहुत ही सही करेगा। तो सबसे पहले बालों को अच्छे से कॉम करके सुलझा लीजिए। उसके बाद इस रेमेडी को आपको बालों की जड़ों से लेकर के सिरों पे अच्छे से अप्लाई कर लेना है। जहाँ पे भी स्प्लिटेंस है वहाँ पे अच्छे से लगाएं। लगा करके दोस्तों इस रेमेडी को एज it is आप छोड़ सकते हैं लगभग आधे घंटे के लिए। उसके बाद इसको वॉश कर लीजिए। आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए, नेक्स्ट डे शैम्पू कीजिए, रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। और दोस्तों इस रेमेडी को आप वीक में एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। इतने अच्छे, इतने सुंदर, मुलायम, खूबसूरत बाल होंगे कि आप खुद भी अचंभित रहिएगा। बाल बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट और मुलायम होंगे। ट्राई करके देखिए, बेस्ट रेमेडी है, आपको बहुत ही अच्छा फील होगा, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ट्राई कीजिए, रेमेडी पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye bye. Thanks for watching.